Welcome to our channel. तो मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो लेके हाजिर हैं आप लोगों के सामने। रेलवे ने टेंडर जारी किया है, कंपनी कौन Paper कराने वाली है इसको लेकर और क्वेश्चन Paper का लेवल क्या रहने वाला है इसको लेकर बहुत ही सारे Students के लगातार डाउट्स भी चलना स्टार्ट हो गए। ऐसे ऐसे डाउट्स कि भैया Paper तो इस बार रोबोट बनाएगा, हमने तो ऐसा सुना है कि ह्यूमन का तो उसमें कोई रोल ही नहीं है, सारा Paper बीच में कोई Paper ही नहीं देख पाएगा, कैसा Paper बन रहा है, क्या है, किस तरीके की चीजें होंगी, ये सारी की सारी चीजें अफवाहें भी उड़ रही हैं। और ये तक कहा जा रहा है कि भैया जब Question Repeat ही नहीं होंगे तो आप हमें क्यों करवा रहे हो पुराने क्वेश्चंस। अच्छा जी, चलिए आप लोगों के सारे मन की दुविधा को दूर करते हैं, बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए। देखिए, वैसे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन फिर भी मैं कह देता हूं, जैसे कोई एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं, कुछ करते हैं, तो आपने देखा होगा एक बहुत लंबी सी कहानी लिखी हुई आती है इंग्लिश में, हिंदी में, आप उसे बिना पढ़े एक्सेप्ट कर लेते हैं। ठीक इसी तरीके से हर चीज के कुछ ना कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जिसको कंपनीज को एक्सेप्ट करना पड़ता है। उसके बाद जब काम शुरू होता है तो काम पिछली चीजों को देखते हुए होता है कि भैया पहले जो Paper हुआ वो किस तरीके से हुआ, आपका सिलेबस क्या है। ऐसा नहीं है कि इस चीज में सारी चीजें हैं, हर चीज के रूल्स एंड रेगुलेशंस तो होते हैं, लेकिन उनमें से कितनी चीजें फॉलो होती हैं, कैसे काम होता है। अच्छा ही बताइए आप, मैंने आप लोगों को अभी पिछली वीडियो में ही बताया था कि ALP का भी, technician का भी, GROUP -D का भी क्यों सेम टू सेम सिलेबस चिपका दिया गया है, same to same words, line भी इधर उधर नहीं हुई है, ऐसा क्यों? क्या सेम Paper आएगा? नहीं आएगा। Paper सबका अपने अपने लेवल से आएगा, Paper में अलग अलग चीजें आएंगी, उसके लिए यहां अलग चीज आएगी, यहां पे अलग आएगी। 2018 में भी GROUP -D का वही सिलेबस था, 2022 में भी वही था, लेकिन Paper चेंज हो गया। तो इन सारी चीजों को आप लोगों को समझना होगा कि इन चीजों से आप लोगों को ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये कंपनीज के लिए है, रेलवेज ने रूल्स बताए हैं, रेलवे बोर्ड ने रूल बताए हैं, इन कंपनीज को फॉलो करने हैं नहीं करने हैं वो ये जानेंगी। आप सिर्फ इस बात पे स्ट्रिक्ट रहिए कि आपका Paper आपके सिलेबस से बनने वाला है। रोबोट बना लेगा Paper. अच्छा जी, कुछ लड़के चैट जीपीटी से क्वेश्चंस बना बना के ग्रुप में सेंड कर दे रहे हैं कि ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। सर्च क्या कर रहे हैं, question Paper for railway ALP exam, और वो क्वेश्चन क्या दे रहा है, लोकोमोटिव में कितनी बोगियां होती हैं, किस टाइप की बोगी होती है, कौन सी ट्रैक्शन मोटर यूज होती है, कौन सी करंट पे चलती है। भाई ये सब क्वेश्चंस कुछ नहीं, उन सब चीजों को छोड़ दो, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। अगर सारा का सारा काम रोबोट कर लेते या ये चैट जीपीटी से ही हो जाना होता तो 419 करोड़ रुपए किस बात के खर्च कर रही है रेलवे। तो सारे के सारे Paper होने हैं, बहुत अच्छे से सारे काम होंगे जैसे पहले से चले आ रहे हैं उसी टाइप में आप लोगों को Paper देखने को मिलेंगे। ये कोई नई बात नहीं है। हाँ, उन्होंने ये कहा है कि एज इट इज क्वेश्चंस ना उठें, ये आज की शर्त नहीं है। अगर आप पहले का टेंडर उठा के देखोगे उसमें भी यही बात लिखी हुई थी, हर बार यही लिखी होती है। लेकिन इन सब चीजों के बावजूद भी अब आप बताओ, अगर एचसीएफ एंड एलसीएम है, तो भाई संख्याएं बदलते रहेगा वो, लेकिन क्वेश्चन तो फॉर्मेट वही रहेगा। भाई आज पूछ रहा है एक संख्या 35 है, एक ये है, इन दोनों का एलसीएम, दोबारा में भी वो क्वेश्चन पूछेगा लेकिन डिजिट चेंज हो जाएंगी। तो आपको क्या दिक्कत है, होने दीजिए, आपको सिर्फ टाइप आना चाहिए। इसीलिए तो मैं आप लोगों से कहता हूं कि आप सिर्फ कॉन्सेप्ट पे ध्यान दो, सिर्फ नंबर ऑफ क्वेश्चन पे ध्यान मत दो। हजार बार आप लोगों से कहा मैंने। अच्छा, इन्होंने एक बात और बहुत अच्छी कही है। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कौन कौन सी कंपनीज कंपटीशन में है। तो टीसीएस है, एनएसईआईटी है, ये पहले भी थी, और ये एक ये है एजुक्विटी करियर टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड। ये तीन कंपनीज हैं जिसमें सबसे ज्यादा चांसेस हैं कि टीसीएस को ही कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा। हम लोगों की जो, हमें जो लग रहा है वो उसी को मिलेगा। लेकिन अगर किसी को भी मिलता है, आप छोड़िए, किसी को भी मिलता है, कोई भी आदमी आपके सिलेबस से बाहर नहीं जाएगा, ये समझ लीजिए। इसीलिए आप लोगों को एनसीईआरटीज वगैरह पर फोकस करवाया जा रहा है, क्योंकि हमें पता है अगर कोई नई कंपनी भी टेंडर उठा लेती है या टेंडर मिल जाता है उसको, तो वो सिर्फ और सिर्फ सिलेबस देखेगी और प्रीवियस ईयर दिखेगी कि पहले क्या सिलेबस था, कैसे Paper बने हैं, इस बार क्या सिलेबस है और कैसा Paper बनाना है। आप इस चीज से निश्चिंत हो जाइए। अगर नाइन्थ की फिजिक्स और टेंथ की फिजिक्स केमिस्ट्री आपके सिलेबस में है तो उसी से क्वेश्चन बनेगा, आप कहीं से भी घुमा ले वो। अरे उपधातु जितनी है उतनी ही रहेंगी, रोबोट बना ले, चैट जीपीटी बना ले, कोई बना ले, उससे ज्यादा नहीं हो सकती ना कम हो सकती। पीरियोडिक टेबल में जितने एलिमेंट है उतने ही रहेंगे। तो आप लोग घबराइए मत, हम खड़े हैं यहां, आप भी हो वहीं पे, देख लेना। Paper में ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला और बिना ह्यूमन के कभी जिंदगी में Paper नहीं बन सकता, ये समझ लीजिएगा। Paper बनेगा। उन्होंने ये कहा है कि Paper के बहुत सारे सेट बनाएंगे। और ये जो है ना रोबोट, ये रोबोट्स, ये रोबोट नहीं है, ये चीज समझ लीजिए आप। इसका मतलब होता है हेल्दी सिस्टम, मतलब एक तगड़ा और हेल्दी सिस्टम बनना है। इसका सीधा सा मतलब है कि इसके अंदर देखो इन्होंने बोला the examination conducting agency must ensure a robust mechanism for preparation of questions and secure mechanism for the transmission of the same to the computer node nodes in all the venues during examination. उन्होंने कहा ऐसा सिस्टम बनाना है हमें जो अच्छे से Paper बना के और फिर उन लोगों तक पहुंचा दे बिना किसी के Paper को देखे हुए। तो यही होता है, पेपर्स के सेट बन जाएंगे, पेपर्स बन जाएंगे और Paper इतने ज्यादा हो जाते हैं कि पहली बात तो इस तरीके से जब Paper बनते हैं, देखो Paper हमेशा एग्जामिनर ही बनाएंगे, ये मत समझिए आप कोई और बना लेगा। Paper बनेंगे, डिफिकल्टी लेवल भी सेम ही रहता है सबका, इसमें बोला गया है कि डिफिकल्टी लेवल सेम रखता है, और ये Paper के सेट बन जाएंगे। जैसे मान लीजिए इन्हें 99 शिफ्ट में Paper कराना है, सेट बना लेंगे ज़्यादा, 200 सेट बना लिए इन्होंने। फिर ये नहीं पता है उन 200 सेट में से, 500 सेट में से कि कौन सा सेट आज की शिफ्ट में आने वाला है। बस वो ये कहना चाह रहे हैं, इसमें ह्यूमन को नहीं पता चलेगा किसी को भी कि कौन सा सेट आज आने वाला है। बस वो ये इस तरीके का हेल्दी सिस्टम रहेगा, उसी समय पे आप लोगों को Paper मिलेगा। और ये आज की बात नहीं है, ये हमेशा से ऐसे ही होता आ रहा है, ये कोई नई बात नहीं हो रही है इसके अंदर। तो ये वाली बात I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सारे पेपर्स की बात है, इसलिए पंगा नहीं होगा कुछ भी, सब सिलेबस पे ही स्ट्रिक्ट रहेंगे, क्योंकि एक ही कंपनी को पूरे साल Paper के लिए ये सारी चीजें मिल रही हैं, तो वो अच्छे से सारे Paper करवाएगी। और उसे भी पता है कि अगर ईयरली प्रोसेस है तो हर साल यही चीजें चलेंगी, तो अच्छे से Paper होगा। ये बात हो गई। इसके बाद यहाँ पे एक अच्छी बात बताई है, एंश्योर द मेंटेन हाई, ये सारी चीजें छोड़ दीजिए आप, उन्होंने वो सब बहुत अच्छी बातें हैं और रेलवे बोल रहा है कि भैया हर तरीके से आपको Paper को अच्छे से कराना है, ये करना है, वो करना है, वो सब कंपनी के लिए है। Ensure that the question items are not directly taken from the papers of any other examination during the last two examination. इसका क्या मतलब समझा जाए? लड़के कह रहे हैं कि पिछले दो एग्जाम जो ALP के हुए हैं उसमें से नहीं आना चाहिए क्वेश्चन, पिछले जो रेलवे के एग्जाम हुए उसमें से नहीं आना चाहिए, पिछले जो कोई भी स्टेट में या कहीं भी Paper हुआ है उसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आने चाहिए। आपको लगता है ऐसा कभी होता ही नहीं है। पेपर्स के जो सेट बनेंगे वो बनेंगे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। कितना भी चेंज करने के बाद अगर किसी बच्चे ने सही से कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लिया है, एग्जामिनर चाहे जितना घुमा ले क्वेश्चन, चाहे कितना कुछ कर ले, आपको क्वेश्चन वही देखने को मिलेंगे। और कितना भी चेंज करने के बाद क्वेश्चंस चेंज नहीं हो सकते हैं, रिपीट, रिपीट होंगे ही होंगे, क्वेश्चंस रिपीट होते ही होते हैं, क्योंकि इतना क्वेश्चन बन चुका है, इतना क्वेश्चन आ रखा है, सिलेबस वो का वही है, तो सिलेबस में से ही तो क्वेश्चन बनेंगे और कहां से बनेंगे। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, जो चीजें आपको करवाई जा रही हैं आप उन्हीं में से सारी चीजें पढ़िए। मैं इस चीज को आपको प्रॉमिस कर रहा हूं कि आपके सिलेबस में से ही मैक्सिमम चीजें देखने को मिलेंगी। बस इस तरीके की चीजें देखने को मिल सकती हैं, जैसे पहले हुआ था कि पिछली बार टेंथ से ही सारे की सारी चीजें भर दी, तो इस तरीके की चीजें भले ही देखने को मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं होगा ALP वगैरह में। ALP में नाइन्थ से भी चीजें देखने को मिलेंगी ही मिलेंगी, लेकिन अगर करता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को पहले टेंथ की ही चीजें मैक्सिमम चीजें कवर कराई गई हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो बात है वो बोला है कि question would be created topic wise, वो सब देखिए आप उस चीज को छोड़िए, मैंने कहा ना 200 क्वेश्चंस बनाने हैं, उन्हें वो क्या करेंगे इजी लेवल के इस चैप्टर से 200 क्वेश्चंस रखने हैं, इस चैप्टर में से हर सेट में एक दो क्वेश्चन डालते रहेंगे उठा के, एक यहां से उठा के डाल दिया, एक वहां से डाल दिया, इजी भी, मॉडरेट भी, डिफिकल्ट भी, हर तरीके से हर चैप्टर से क्वेश्चंस बनेंगे कि इतने इजी, इस वाले इस चैप्टर से इजी डाल दिया और दूसरे वाले चैप्टर से मॉडरेट डाल दिया, उससे तक तीसरे चैप्टर से डिफिकल्ट डाल दिया, फिर इसी सीरीज में क्वेश्चंस रखते चले जाते हैं। इस तरीके से चीजें होती हैं, तो आप लोगों को उन चीजों से टेंशन नहीं लेनी है। Complete set of question paper would be generated from the pool of questions एक पूल ऑफ क्वेश्चंस होगा, मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे, questions through a computerized program just before downloading the questions papers for the examination. ये तो कोई बड़ी बात है ही नहीं। ऐसा निश्चित तौर से हो सकता है कि ये एक सेट बना लें कि ये हमारे इजी क्वेश्चंस हैं, ये हमारे डिफिकल्ट क्वेश्चन हैं, ये हमारे मॉडरेट क्वेश्चन हैं। हो सकता है ये 5 लेवल बना लें और उन क्वेश्चंस को रख दें और फिर कंप्यूटर ऑटोमेटिकली हर जगह से एक एक क्वेश्चन उठा के ऐसा सिस्टम बन सकता है। वही चीज बता रहे हैं, वो अपने आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेगा और आपको दिखा देगा कि ये आपका Paper 100 क्वेश्चन का बन गया। समझ रहे हो? इसमें किसी को नहीं पता है कि कहां से क्वेश्चंस आने वाले हैं। ये है आप लोगों का सिस्टम। आप ये मत समझिए कि रोबोट बना देगा, चैट जीपीटी बना देगी, क्वेश्चंस वही लोग बनाएंगे, लेकिन उनको खुद को नहीं पता होगा कि क्या Paper में आज क्वेश्चंस आने वाले हैं, क्योंकि वो सिस्टम बन सकता है। वो बहुत आसान चीज है, वो कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। ये वाली बात समझ आ गई। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो सारे पेपरों में इसी तरीके की चीजें होंगी और ऐसा ही होता है, कोई नई बात नहीं है। पहला देख लिया हमने, ensure that the questions are not directly, direct question नहीं आने चाहिए, ये बोला है, वो नहीं आएंगे, उसकी छोड़ दीजिए, वो अपने क्वेश्चंस बनाएंगे, सब सिलेबस से ही बनाएंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। Complete set of questions papers would be generated from the pool of questions, ये भी हो गया। इसके अलावा मोस्ट इंपोर्टेंट है कि 14 लैंग्वेज में Paper कन्वर्ट होगा, पहले इंग्लिश में बनेगा, फिर 14 लैंग्वेज में होगा और किसी भी तरीके की गलती नहीं होनी चाहिए। Perfection of the question should be the highest level, ये परफेक्शन है, ये डिफिकल्टी लेवल नहीं है, परफेक्शन बोल रहे हैं वो कि Paper अच्छे से बनना चाहिए। All the questions in a given language question paper set should be 100% correct. Penalty will be imposed as per the applicable clause in case of incorrect. और अरे वो तो सब होता ही है, वो छोड़ो। अगर कोई ट्रांसलेशन एरर या किसी तरीके की गलती मिलती है तो उसके लिए आप लोगों को पेनल्टी पड़ेगी, वो उन पे कंपनी से बात चल रही है। और inscription shall be zero human intervention, ये जो बोली बात है ना, जीरो ह्यूमन इंटरवेंशन, इसका मतलब वही है कि सेट बना के उन्होंने रख दिए हैं, जब Paper बन के आएगा उस समय ह्यूमन का कोई इंटरवेंशन नहीं होगा, वो रोबोटिक मैकेनिज्म होगा। रोबोटिक मैकेनिज्म नहीं कह सकते उसको, उसको एक कंप्यूटराइज सिस्टम है, वो, वो ऑटोमेटिकली सब जगह से क्वेश्चन उठा के आपका सेट बना देगा। बस उसको पता है 25 क्वेश्चंस रखने हैं, ये इस चैप्टर से इजी उठाना है, इस चैप्टर से, वो प्रोग्रामिंग हो जाती है, वो कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, ठीक है, वो सब प्रोग्रामिंग हो जाती है, उसी तरीके से क्वेश्चन बन जाएंगे। नेक्स्ट है number of candidates to be, अब ये बोला गया है कि लगभग 1.6 करोड़ लोग इन फॉर्म को अप्लाई करेंगे और Paper देंगे। मुझे तो लग रहा है इससे भी ज्यादा ही देंगे, ये 1.6 करोड़ तो कम ही है, लेकिन इससे ज़्यादा ही लोग Paper देंगे, क्योंकि अभी GROUP -D जब होगा, GROUP -D की वैकेंसी आएगी तो कम से कम 25-30 हज़ार भी अगर नॉर्मली वैकेंसी आती है, क्योंकि, अ, 4 साल में 1 लाख वैकेंसी अगर आ रही थी या 65,000 वैकेंसी आ रही थी, तो अगर 4 साल कट करके 1 साल की वैकेंसी दी जा रही है तो 20 से 30 हज़ार के बीच में वैकेंसी आने की पूरी उम्मीदें हैं। तो 20-30 हज़ार जब वैकेंसी आएगी तो उसके लिए फॉर्म 50 लाख से ज़्यादा ही डलेगा। पहले तो 1.87 और 1.6 करोड़, 1.3 करोड़ बढ़ते थे, लेकिन इस बार 50-60 लाख फॉर्म तो डलना ही डलना है, तो ये 1.6 करोड़ का आंकड़ा खत्म हो लेगा, ये कुछ नहीं है।
आ, ये सारी की सारी बातें थी जो आप लोगों को बताई गई। तो फिलहाल मैं समझ रहा हूँ कि आप लोगों को बिल्कुल टेंशन फ्री हो गए होगे, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मैं आप लोगों से प्रॉमिस करता हूँ कि आप इस चैनल पे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक से एक बेस्ट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए आएगी। आपके अंदर से एग्जाम का डर बिल्कुल निकल जाएगा और आप बेझिझक अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से बूस्ट दे सकते हैं। हम लोगों के जो टारगेट क्लासेस हैं वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रही हैं। इसके अंदर हम लोग देखो यहाँ पे आ, आप लोगों को पूरी तरीके से गाइड भी करते हैं, सारी चीज़ें चल रही हैं। ये technician के लिए भी चल रहा है, ALP के लिए भी चल रहा है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ें हैं। ये अपने बच्चे जो GROUP -D में सेलेक्ट हुए, आ, ये देख सकते हो, बहुत, ये तो बहुत कम है, सैंपल ही लगा रखा है क्योंकि टाइम ही नहीं मिलता है। और इसी तरीके से ये आप लोगों के टारगेट क्लासेस का बैनर है। इस समय चार सौ रुपये में अगर कोई भी बच्चा था, हमारा कोई ओल्ड स्टूडेंट था, चाहे वो GROUP -D में था, ALP में था, तो वो चार सौ रुपये में एनरोल कर सकता है। और अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं तो आपको पाँच सौ रुपये पे करना है और आप लोग जुड़ सकते हैं। बिल्कुल जीरो टू हीरो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। मैंने ये भी दिखाया था आप लोगों को कि ALP का सिलेबस देख लो, ये ये GROUP -D का सिलेबस है 2022 का और ये technician का 24 का है, ये भी ALP का 24 का है। इन सबको मैच करा लो, एक भी वर्ड अगर इधर उधर मिल जाए तो ये सारे के सारे सेम है। ये सब गाइडेंस सेशंस में वीडियोस जा रही हैं, बच्चों को इसका लाभ भी उठा रहे हैं वो लोग, ठीक है। तो इस तरीके से सिलेबस एनालिसिस भी हुआ और लगातार वीडियोस चल रही हैं। I hope कि आप लोग भी इन चीज़ों का फ़ायदा उठाएंगे। टारगेट क्लासेस हमारी हो चुकी हैं, technician के बारे में भी ये सब बताया गया, तो अगर आप फ़ायदा लेना चाहते हैं तो उन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखें, टेक केयर। अगर आपको ये कोर्स में एनरोल होना है, ये टारगेट क्लासेस हमारी 10 हो चुकी हैं, तो आप लोग VIP Guruji official application download करें, नीचे लिंक है और वहां से अपनी चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर। दो महीने में सिलेबस को कवर करना है तो एक ही तरीका है, एक टारगेट जो चल रहा है उसको पूरा करें, एक पिछले टारगेट को कंप्लीट करें, तब आप बड़ी ही आसानी से दो महीने के अंदर सिलेबस को निपटा लेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।